जय हिंद नमस्कार मेरे प्यार केसन भाव काई से आप सब आसा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे केसन भाव फिर आज रूँ एक नए वीडियो में प्याज के आज के ताज़ा भाव का अपडेट लेकर किसान भायों नेफाल देश से जो है एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रहे हैं प्याज के निर्यात को लेकर कि यहाँ पे प्याज के भाव क्या हैं पूरी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो के मादिम से सेर करेंगे वीडियो को सुरू से एंड तक देखें नेफाल देश में प्याज के भाव इस समय आसमान को छूते नजर आ रहे हैं क्यूंकि प्याज निर्यात जब से भारत ने बंद किया है नेफाल में जो है प्याज के भाव आसमान की और हैं किसनमयों इसके चलते नेफाल में इस समय जो है प्याज देड़ सव रुपए से दो सव रूपय परतिक किलो के हिसाब से नेपाल दिस में प्याज के भाव इस समय है इसका में कारण है कि भारत से प्याज वहां नहीं पहुंच रहा है इसी कारण प्याज के भाव नेपाल में सबसे महिंगे हैं किसनवयोँ जब से केंदर सरकार ने 8 दिसम्बर से 21 मार्च 2024 24 तक जो है प्याज निरियात बंद किया है उसके चलते जो है नेपाल में प्याज के भाव आसमान को छूते नजर आ रहे हैं अभी अभी जो है सुत्रों से ख़वर निकल के आ रहे हैं किसन भायों नेपाल से कि यहां पे जो है प्याज के भाव बहुती महंगे हो चुके हैं तो नेपाल सरकार जो है भारत सरकार से दरखास लगा रही है कि आप प्याज के निर्यात को जो है दुबारत से चालू कर दें ताकि यहां पर प्याज के भाव ठीक ठाक बने रह सकें और आपके किसान भाईयों को भी ठीक ठाक प्याज देखने को मिल सकें बरहल किसन भाईयो प्याज के निर्यात को लेकर अभी भी कोई सरकार की तरफ से गाइड लाइन जारी नहीं की गई है कि प्याज का निर्यात किस देश को होना है किसन भाई हो बरहाल किसन भाई हो अभी कोई भी प्याज के निर्यात को लेकर सरकार की तरफ से अफडेट निकल के नहीं आ रहा है जब भी सरकार की तरब से प्याज के निर्यात का अपडेट निकल के आएगा मैं आप लोगों को इस चैनल के मादिम से सबसे पहले अबगत कराऊंगा तो किसन भाईों ये थी जनकारी वीडियो में वीडियो और जनकारी पसंद आये तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जुरू कर दें लाइक के साथ साथ ज्यादे से ज्यादा हमर किसान भायों को सेर जुरू करें चैनल पर पहली बार है कि रिपाकर के चैनल को सब्सक्राइब जुरू करने धन्वाद